जैसा कि देख रहे हैं यहाँ पर पेपर कटिंग हम डाउनलोड, जैसा कि लिखा गया है कि सभी वर्ग के गरीब परिवारों को मिलेंगे 3-3 बकरियां, ठीक है। यानी जितना भी कैटेगरी के आते हैं 3-3 बकरियां सरकार देने वाले, ठीक है। तो यहाँ पर नीचे आएंगे तो और भी यहाँ बताया गया है, नए साल में गरीब परिवार को जीविकोपार्जन के लिए सरकार बकरी देगी। इसका लाभ सभी वर्ग के बीपीएल परिवारों को मिलेगा। सामान को 80% व SC ST के लिए 90% अनुदान पर बकरी मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सही गरीब परिवारों के लिए, यहाँ पर सभी वर्गों के लिए यहाँ पर अनुदान मिलने वाला है। 3-3 बकरियां का 3-3 बकरियां मिलने वाला है। और यहाँ पर देखिए कितना कितना परसेंट आपको अनुदान मिलने वाला है, ये भी यहाँ पर लिखा गया है। तो जो समान कैटेगरी से आएंगे वो 80% उनको मिलने वाला है, और जो SC ST से आएंगे उनको यहाँ पर 90% अनुदान यहाँ पर मिलने वाला है, ठीक है। और यहाँ पर जो नीचे और लिखा गया है कि इस बार पशु व मत्स्य संसाधन विभाग ने नया बदलाव कर दिया है, ठीक है। अब जीविका नहीं, खुद विभाग के स्तर से बकरी वितरण होगी। तो यहाँ पर क्लियर लिखा है कि यहाँ पर मत्स्य संसाधन विभाग ने योजना में बदलाव कर दिया गया है। अब है ना, विभाग के स्तर से बकरी वितरण होगा, जैसा कि क्लियर लिखा है। और यहाँ पर और भी, ठीक है। उसके बाद लिखा है कि इस योजना के लिए सरकार ने 5,22,85,000 का प्रावधान किया है, ठीक है। मानो इस योजना के लिए सरकार ने 5,22,85,000 का प्रावधान किया है। और यहाँ पर ऊपर जो लिखा गया है कि उन्नत नस्ल की बकरी का औसत मूल्य 15,000 रखा गया है। मानो कि बकरी जो क्या मूल्य यहाँ पर रखा गया कि 15,000 तक रखा सरकार ने रखा है। वही समान वर्ग कैटेगरी के लिए 12,000 अनुदान 12,000 मिलने वाला है, और SC ST से जो आएंगे 13,500 मिलने वाला है। अब यहाँ पर देखिए जो समान कैटेगरी में जो जितना परसेंट छूट दिया गया है, SC ST में 90% छूट दिया गया है, उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर अनुदान आपको मिलने वाला है। और यहाँ पर बताया गया है कि इस साल 3941 परिवारों को 3-3 बकरियां देने का लक्ष्य है, ठीक है। इसमें सामान के लिए 1006, SC के लिए 2200, ST के लिए आपको 735 परिवारों को बकरी देने का लक्ष्य है। योजना का क्रियान्वयन जिला स्तर पर होगी, ठीक है। आवेदन वेबसाइट इतना इतना पर लिए जाएंगे। विभागीय मंत्री अफाक आलम ने कहा, गरीबों को bakri palan से आर्थिक लाभ दिलाना है, ठीक है। तो इस वेबसाइट पे आपको आवेदन होगा, ठीक है। आपको अगर जो आप लोग एलिजिबल हैं तो इस वेबसाइट पे आपको आवेदन करना होगा, stat.bihar.gov.in/ahd, ठीक है। इस वेबसाइट पर आपको आवेदन करना होगा अगर इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही और मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कीजिए और शेयर भी कर दीजिए, क्योंकि उन लोग भी जानकारी हो सके जो इस तरह से योजना का लाभ लेना चाहते हैं।